गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज हम लोग डिस्कस करेंगे basic components of hydraulic system. Hydraulic system में कौन से कौन से बेसिक components यूज़ होते हैं वो हम लोग आज डिस्कस करेंगे। ओके, तो और दूसरा कि general layout of hydraulic system. Okay, तो जो लेआउट है पूरा का Hydraulic System का जो स्कीमेटिक डायग्राम जो है वो हम लोग आज डिस्कस करेंगे। ओके, तो यहाँ पे एक बेसिक कौन सी कौन सी चीज़ें यूज़ हो रही है वो देखेंगे हम लोग। सबसे पहले prime movers. Okay, prime movers जो है वो, नेक्स्ट पंप, पंप की बात करेंगे। Okay, control valves, control valves कैसे काम करते हैं। ओके, एक्चुएटर्स मीन्स के हाइड्रोलिक मोटर्स, पिस्टन्स, वो सब चीज़ें। पाइपिंग सिस्टम जो हाइड्रोलिक की जो कनेक्शन पूरा का पूरा है वो, और नेक्स्ट है फ्लूइड, तो फ्लूइड कैसे उसमें वर्क करता है वो चीज़ें सब, सब हम लोग डिस्कस करेंगे। ओके, नेक्स्ट है वो है components of hydraulic system, थोड़ा डीप में, डिटेल में। एक्चुअल में हम लोगों ने डिस्कस करा कि भाई prime movers क्या है, पंप, कंट्रोल वाल्व्स, एक्चुएटर्स और पाइपिंग सिस्टम की बात करी। तो उसमें डीप, डीप जो उसमें कौन से कौन से components यूज़ होते हैं। सबसे पहले है फिल्टर्स। ओके, ऑयल को फिल्टर करने के लिए फिल्टर्स का यूज़ होता है, ठीक है। <clears throat> तो फिल्टर्स की बात करेंगे, यह है फिल्टर्स। स्टेनर्स, स्टेनर्स का काम क्या होता है, अगर जो कोई कचरा है तो वो कचरों, कचरे को आ, वो Hydraulic System में फिल्टर को आ, फिल्टर जो बड़ा कचरा है वो स्टेनर्स के थ्रू फिल्टर हो जाता है। नेक्स्ट है स्टोरेज टैंक। ओके, तो जो पूरा जो ऑयल है, रिजर्वायर, यानी ऑयल का जो रिजर्वायर है उसको क्या बोलते हैं, स्टोरेज टैंक बोलते हैं। नेक्स्ट है heat exchanger. Okay, heat exchanger अंदर यूज होता है। नेक्स्ट प्रेशर गेज, प्रेशर को मेंटेन करने के लिए प्रेशर गेज, कुछ सेंसर्स की ज़रूरत पड़ती है। ओके, और Hydraulic System डैमेज ना हो इसलिए कुछ प्रोटेक्टिंग डिवाइस की ज़रूरत पड़ती है। कंट्रोल करने के लिए कंट्रोलिंग डिवाइसेस की ज़रूरत पड़ती है। और नेक्स्ट है वो है एक्यूमुलेटर्स, एक्यूमुलेटर्स की उसको बोलते हैं एक्चुएटर्स। ओके, एक्चुएटर्स की ज़रूरत पड़ती है। ओके, एक्यूमुलेटर्स की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। तो ये सब बेसिक कंपोनेंट है, उसको हम लोग स्कीमेटिक डायग्राम में देखेंगे, स्कीमेटिक डायग्राम में। ओके, तो schematic diagram of hydraulic system अभी हम लोगों ने जो डिस्कस करे बराबर, उसमें सबसे पहले बात करेंगे फ्यूल टैंक की। ओके, फ्यूल टैंक में ये क्या होता है, फ्यूल। ओके, तो फ्यूल टैंक में फ्यूल यानी यहाँ पे क्या होता है, ऑयल। यहाँ पे एज अ फ्यूल ऑयल का यूज़ होता है, ठीक है। ये उसको हम लोग ऑयल टैंक भी बोल सकते हैं। ओके, और ऑयल रिजर्वायर भी बोल, बोलते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पे क्या होता है, स्टेनर होता है। हम लोगों ने जस्ट अभी बात करी आ, कुछ components की, उसमें यहाँ पे स्टेनर होता है। वो स्टेनर क्या होता है, उसमें कुछ ऐसी चेक्स नेट जैसा होता है नीचे और जाली जैसी रचनाएं होती हैं। तो वो क्या करता है, सबसे समझो कोई बड़े पार्टिकल्स है बराबर, कोई बड़ा समझो कि अनवांटेड पार्टिकल्स बड़े बड़े जो है वो स्ट्रेनर में फिल्टर होके थ्रू पाइपिंग बराबर वो फिल्टर में आते हैं, ठीक है। ये है फिल्टर। फिल्टर फ्यूल टैंक के साथ कनेक्टेड होता है, ओके, थ्रू पाइपिंग, ओके। तो फिल्टर क्या करता है, ऑयल में कोई डस्ट पार्टिकल है या तो फिर जो अनवांटेड पार्टिकल है उसको क्या करता है, और फिल्टर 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 का काम क्या है, वो रिमूव करता है और वो फिल्टर में ले लेता है। Then after जो क्लीन ऑयल है, बराबर, जो प्योर ऑयल है वो कहाँ पे, हाइड्रोलिक पंप में जाता है, ठीक है। हाइड्रोलिक पंप क्या करता है, हाइड्रोलिक पंप का क्या काम क्या है, हाइड्रोलिक पंप वो जो हमारा ऑयल है उसको पंपिंग करता है, ठीक है। पंपिंग यानी समझो कुछ सर्टेन लेवल तक प्रेशर क्रिएट करता है, ओके। Then after क्या होता है कि प्रेशर क्रिएट करने के बाद प्रेशर रेगुलेटर है वो अलग अलग जगह पे प्रेशर को रेगुलेट करके वो भेजता है। समझो अगर कोई ये प्रेशराइज्ड प्रेशराइज्ड जो हमारा जो ऑयल है, प्रेशराइज्ड ऑयल, उसको कंट्रोल वाल के थ्रू, यानी एक कंट्रोल वाल का काम रिक्वायर्ड प्रेशर जब आएगा तब वो वाल ओपन और क्लोज होता है, ठीक है। तो कंट्रोल वाल के थ्रू वो हमारा लिफ्टिंग डिवाइस या तो फिर जहाँ पे हम लोगों को ये ऑयल का यूज़ करना है उसको लिफ्ट करने के लिए वो भेज देता है, ठीक है। और जो और जो समझो कि एक्स्ट्रा एक्सेसिव प्रेशर है और जो ज़्यादा है वो यहाँ पे रिलीफ वाल के थ्रू वो फिर से फ्यूल टैंक में आ जाता है। एक एक बेसिक सिस्टम है, बराबर। ओके, अभी समझो हम लोग बात करेंगे नेक्स्ट है, हम लोगों ने जो components की बात करेंगे उसको ब्रीफ में डिस्क्राइब करते हैं। सबसे पहले है prime movers. Okay, prime movers is a device, okay, is a device which develop the mechanical power. Okay, जो prime movers है वो क्या है, वो मैकेनिकल पावर डेवलप कर रहा है, ठीक है। This power is hydraulic system, this power in a hydraulic system is basically use to drive the pump. Okay, तो पंप ड्राइव करने के लिए पावर यूज जो हो रहा है, ठीक है। Prime movers movers includes IC engine, turbine, etc. Okay, तो समझो कि prime movers का काम क्या है, वो क्या करता है, मैकेनिकल पावर डेवलप करता है। वो मे बी आईसी इंजन भी हो सकता है और टर्बाइन भी हो सकता है, ठीक है। ओके, अभी नेक्स्ट बात करेंगे, ओके, हाइड्रोलिक पंप। अभी हम लोगों ने पंप की बात करी, पंपिंग करता है, वह पंप प्रेशर क्रिएट करता है, ठीक है। तो हाइड्रोलिक पंप, तो हाइड्रोलिक पंप उसमें बहुत सारे तरीके के होते हैं। पंप में समझो कि रोटरी पंप है या तो फिर बात करूँ मैं कि वैन पंप है, डिफरेंट टाइप्स के हाइड्रोलिक पंप होते हैं। The function of hydraulic pump, यानी पंप का काम क्या है, पंप का काम है, the function of pump is oil, function of pump is to pump hydraulic oil to the hydraulic circuit. Okay, it converts the mechanical energy. Okay, तो पंप का काम क्या है, वो मैकेनिकल एनर्जी कन्वर्ट करता है टू फ्लूइड एनर्जी। ओके, और इनटू हाइड्रोलिक एनर्जी। ओके, तो रो ये पंप इज पॉजिटिव, समझो यहाँ पे अलग अलग तरीके के पंप, पंप होते हैं। पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट पंप है, बराबर। तो ये जो पंप है उसका मैं फंक्शन बोलता हूँ, बराबर। तो pump is it can deliver constant flow even at a high pressure. Okay, तो hydraulic pump takes hydraulic fluid, अभी जस्ट बोला मैंने, बराबर, the from the storage tank and delivers into the rest of fluid circuit. Okay, तो ये जो पंप का पूरा काम क्या है, वो सर्किट में जो पूरी हाइड्रोलिक सर्किट है जो हमारी, उसको क्या कर, हाइड्रोलिक सर्किट को पंपिंग करके क्या करता है, फ्लूइड जो है प्रेशराइज जो हमारा ऑयल है वो सप्लाई करता है पूरी सर्किट को। ओके, तो hydraulic pump are characterized by its flow rate, capacity, power, बराबर, drive speed, pressure, okay, sorry pressure deliver at outlet efficiency of the pump, okay, और कंजप्शन। ओके, तो ये पंप है वो कैसे डिराइव होता है, बराबर, तो उसका, उसकी कैपेसिटी कितनी है, उसका कितना पावर जनरेट हो रहा है, कितनी डिलीवरी, कितनी ड्राइव स्पीड है, वो सब चीज़ें हाइड्रोलिक पंप रिक्वायरमेंट के हिसाब से डिज़ाइन किया जाता है, ठीक है। Okay, next types of hydraulic pump, अभी जस्ट मैंने बात करी, पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट पंप की बात करते हैं अभी हम लोग। उसमें टाइप्स में सबसे पहले जो है वो है positive displacement pump. Okay, external gear pumps है, इंटरनल गियर पंप्स है, लोब पंप्स है, सॉरी लोब पंप, और, और समझो कि वैन पंप है, अलग-अलग टाइप के डिफरेंट पंप्स आते हैं। ओके, तो समझो सबसे पहले नॉन पॉजिटिव और पॉजिटिव पंप। ओके, तो समझो नॉन पॉजिटिव पंप की बात करते हैं सबसे पहले। ओके, नॉन पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट, अब ये सब समझो यहाँ पे हम लोग अभी समझो हाइड्रोलिक के जो components है, कंपोनेंट जो पूरे सिस्टम में जो कंपोनेंट यूज़ होता है उसके बारे में थोड़ा थोड़ा डिस्कस कर रहे हैं अभी। ओके, तो क्योंकि समझो बेसिक हमको पता होना चाहिए कि भाई क्या-क्या चीज़ें हाइड्रोलिक सर्किट में यूज़ होती है और उस, उसका फंक्शन क्या है, वो क्यों यहाँ पे रखी गई है और वो क्या, क्या उसका समझो उसकी एप्लीकेशंस क्या है। ओके, वो हम लोगों को जाननी पड़ती है समझो, ठीक है। तो अभी हम लोग सबसे पहले बात करेंगे नॉन पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट पंप की बात करेंगे। ओके, तो non positive known as a hydrodynamic pumps, उसको हाइड्रोडायनेमिक पंप भी बोल तक, बोल सकते हैं। Fluid pressure is by the rotation of the propeller and sorry propeller and fluid pressure is proportional to the rotor speed. Okay, यहाँ पे क्या है कि फ्लूइड प्रेशर जो है वो रोटर स्पीड के प्रोपोर्शनल होता है, समझो कि जितना, जितना फ्लूइड प्रेशर चाहिए उतना प्रोपेलर स्पीड चाहिए। Okay, use for low pressure and high volume. Okay, ये जो नॉन पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट पंप वो किस कहाँ पे यूज हो रहा है, जहाँ पे लो प्रेशर की ज़रूरत है और हाई वॉल्यूम यानी बड़ा वॉल्यूम हमको लिफ्ट करना है, वो जगह पे समझो कि नॉन पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट पंप की ओके, एग्जाम्पल इसकी बात करते हैं centrifugal pump. Okay, centrifugal pump का काम क्या है, वो, वो लो प्रेशर पे वर्क करता है और हाई डिस्चार्ज का काम करता है, ठीक है। ओके, अभी नेक्स्ट बात करेंगे positive displacement pump. Okay, positive displacement pump क्या है, those pump delivers a constant volume of fluid in a cycle. Okay, यहाँ पे एक सबसे बड़ा बेनिफिट ये है कि ये कांस्टेंट वॉल्यूम हमको देता है, ठीक है। Used in most of the industrial fluid power application. Okay, सब जगह पे मोस्ट जो फ्लूइड पावर एप्लीकेशन है सब जगह पे समझो कि 90% जगह पे समझो कि नॉन पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट पंप का यूज होता है। Okay, the output fluid flow is constant, यहाँ पे आउटपुट जो है वो कांस्टेंट, ओके, ठीक है, okay, and independence of the system, system pressure. यहाँ पे सिस्टम का जो प्रेशर है उसके, उसका पंप की साइज पे कुछ भी चीज़ों पे फ़र्क नहीं पड़ता, फ़र्क पड़ता है नहीं। ओके, जैसे वैन पंप है, पिस्टन पंप है और गियर पंप, यहाँ पे कुछ एग्जांपल दिए गए हैं कौन से कौन से टाइप के पंप, पंप है। ये जो है वो हमारा गियर पंप है, बराबर, इंटरनल एक्सटर्नल, और वैन पंप जो है वो उस तरीके से, यहाँ पे ऐसी वैन पंप जो है उसमें ऐसी वैन होती है, ऐसे अलग-अलग वैन होती है, ठीक है, और ये बाहर केसिंग होता है, बराबर, ऐसे वैन अलग-अलग, और उसमें क्या होता है कि जो ऊपर का जो पार्ट है वो मूवेबल होता है, ठीक है, जैसे वो केसिंग में रोटेट होता है तो होता है, ठीक है, तो क्या होता है कि वैन वो ऐसे नहीं ऊपर नीचे मूव होती है, ठीक है, ऊपर नीचे वैन मूव होती है और वो प्रेशर डिलीवर करती है, ठीक है, इस तरीके का पंप होता है। ओके, आप नेट पे भी सर्च कर सकते हो वैन पंप कैसा होता है, ठीक है। ओके, यहाँ पे है, है ही, ओके, ये वैन पंप ऐसा मैंने दिखाया था अभी जस्ट, वैन कैसी होती है। ओके, ये यहाँ पे दिख रहा है। ओके, ये वैन है जो मूवेबल होती है, मैंने बोला अभी, बराबर, जो ऊपर की ब्लेड है ये जो यहाँ पे अलग दिया हुआ है, ये अलग-अलग मूवेबल है, देखो अलग-अलग साइज में है, जैसे वो केसिंग में रोटेट होती है तो वैन वो ऊपर नीचे ऐसे मूव होती है, ठीक है। ओके, ओके, अभी बात करेंगे ये डायरेक्शनल कंट्रोल वाल। ओके, तो डायरेक्शनल कंट्रोल वाल का काम क्या है, फंक्शन क्या है। Okay, directional control valve is provide, okay, okay, directional control valve की बात करते हैं। It controls the direction of flow of oil by which it performs extension and rotation of the actuators, okay, in double acting cylinder. Okay, तो डायरेक्शनल कंट्रोल समझो, अगर डायरेक्शनल कंट्रोल वाल की जरूरत कब पड़ती है, जब जहाँ पे डबल एक्टिंग सिलेंडर हो, जहाँ पे दो जगह पे सिलेंडर एक्ट कर रहा हो, ठीक है, तो directional control valve provided the direction to the fluid and flow the and flow in a particular direction. Okay, तो वो क्या है कि डायरेक्शनल कंट्रोल वाल है वो पर्टिकुलर डायरेक्शन में फ्लूइड को फ्लो कर कंट्रोल करता है, ठीक है। Those valve are used to control the start, stop and change the direction of the fluid. Okay, fluid flow. Okay, they can be classified in following manners. Okay, directional control valve का फंक्शन मैंने बोल दिया कि क्या कैसे काम करता है, वो फ्लूइड के डायरेक्शन काम करता है, स्टार्ट के लिए, स्टॉप के लिए, अगर फ्लूइड बंद करना है, अगर फ्लूइड सप्लाई चालू करना है, और उसका डायरेक्शन का कंट्रोल करता है। ओके, तो दो टाइप ऑफ कंस्ट्रक्शन, समझो डिफरेंट टाइप के डायरेक्शन कंट्रोल वाल्व अवेलेबल है। समझो, समझो कि कंस्ट्रक्शन के लिए बात करेंगे तो पपेट वाल्व्स और स्पूल वाल्व्स, ओके, वो कंस्ट्रक्शन के हिसाब से है। ओके, और जो पपेट वाल है जो है वो समझो कि छोटे, उसकी थोड़ी सी बात करूँ मैं, पपेट वाल जो है बराबर वो है, समझो अगर कोई समझो छोटा डिवाइस है तो पपेट वाल ज़्यादा है, और लार्ज साइज में पपेट वाल समझो कि वो पॉसिबल नहीं है, ठीक है। ओके, तो टाइप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन में बात करें तो स्पूल वाल और poppet valve. Number of ports and switching position की बात करें, ओके, तो थ्री वे है, टू वे है, स्विचिंग पोजीशन की बात करूँ मैं, बराबर, तो okay three way, four way, बराबर, ओके, तो three way two position, four way three position, four way two position, any different positions के और वेज के वाल अवेलेबल है। Okay, then method of charge from the one position to next, okay, तो उसमें थ्रोटलिंग टाइप्स और नॉन थ्रोटलिंग टाइप्स दो टाइप के अवेलेबल है। ओके, ये फ्लो कंट्रोल वाल, वाल के कुछ यहाँ पे समझो कि, अ, हम, ये, ये समझो कि बटरफ्लाई वाल हम लोग जनरली समझो कि वाटर के लिए यूज़ करते हैं। ओके, फिर ग्लोब वाल है, ये जो से, ये सब चीज़ जो वाल है वो एक एग्जांपल यहाँ पे दिए गए हैं, इस तरीके के वाल अवेलेबल है। ओके, ये बटरफ्लाई वाल तो हम लोग कहाँ पे यूज़ करते हैं, जो फ्लूइड यानी समझो हमारा, अ, जो वाटर सप्लाई जहाँ पे होता है, ये वाल हम लोगों ने देखा होगा शायद। ओके, नेक्स्ट है pressure control valve. Okay, pressure control valve की बात करें और प्रेशर रिलीफ वाल की बात करें। ओके, तो it is important component, component which is required for every positive displacement pump. This valve is sorry, uh, this valve is connected at the outlet of pump. It main function is to release the oil back to the tank when the pressure increase beyond pressed valve. Okay, pressed valve. Okay, तो the pressure control valve are used to use to protect the hydraulic component from the excessive pressure. बराबर जस्ट मैंने डिस्कस किया। ओके, कि समझो अगर एक्सेसिव प्रेशर है तो प्रेशर कंट्रोल वाल्व के थ्रू वो वापिस वापिस कहाँ पे आ जाएगा, समझो कि जो हमारा फ्लूइड है वो समझो कि रिलीफ होके वो वापिस टैंक में आ जाएगा, ऐसे टैंक में उसको फ्लूइड को बाईपास कर देगा, ठीक है, इसलिए प्रेशर का कंट्रोल हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट बात करेंगे हम लोग हाइड्रोलिक एक्चुएटर्स की बात करें हम लोग अभी नेक्स्ट, बराबर। हाइड्रोलिक एक्चुएटर है क्या? एक्चुएटर्स है वो क्या करता है, वर्क प्रोड्यूस करता है। There are two types of linear actuator and rotary actuators. Okay, तो linear एक्चुएटर जो है वो है, उसको क्या बोल, linear एक्चुएटर है क्या एक्चुअल में, बराबर, तो वो है समझो कि linear जो मूवमेंट कर, जो पार्ट्स जो है हाइड्रोलिक सर्किट में जो पार्ट्स linear मूवमेंट करते हैं उसको linear एक्चुएटर बोलते हैं। जैसे जैसे समझो सिलेंडर, रोटरी, समझो linear actuator is called cylinder, rotary actuator is, is motors. Okay, cylinder को क्या बोलते हैं हम लोग यहाँ पे? Linear एक्चुएटर, एक्चुएटर बोलते हैं। सिलेंडर एंड पिस्टन जो है वो। और नेक्स्ट रोटरी एक्चुएटर क्या है? वो मोटर। मोटर जो रोट, रोट, मोटर क्या करती है? वो रोटेशन करती है, और जो सिलेंडर और पिस्टन जो क्या है कि लीनियरली मूवमेंट करते हैं, ठीक है, इसलिए उसको linear और linear और रोटरी एक्चुएटर्स बोलते हैं। ओके, तो hydraulic actuator employed hydraulic pressure to drive an output member. Okay, there are used where high speed and large force are required. Okay, actuators की जरूरत कहाँ पे पड़ती है? जहाँ पे हाई स्पीड और लार्ज force की ज़रूरत पड़ती है। ओके, ज़्यादा force की ज़रूरत पड़ती है। The fluid used in hydraulic actuators is highly incompressible. Okay, कि जो फ्लूइड हाईली इनकम्प्रेसिबल है वहाँ पे ये एक्चुएटर्स की ज़रूरत पड़ती है, यानी सिलेंडर पिस्टन्स की ज़रूरत पड़ती है। कि जो समझो कि नॉर्मली इनकम्प्रेसिबल ही है ऐसा। Okay, they converts fluid power into mechanical power. Okay, समझो पिस्टन सिलेंडर का काम क्या है कि फ्लूइड को प्रेस कंप्रेस करके वो उसको मैकेनिकल पावर में कंप्लीट, समझो कि मोटर का काम क्या है कि it converts mechanical power. Okay, समझो ये सब चीज़ें हैं जो हाइड्रोलिक एक्चुएटर्स का काम है, पावर जनरेट करना है इन शॉर्ट। ओके, ठीक है, अभी नेक्स्ट बात करेंगे हाइड्रोलिक सिलेंडर्स। हाइड्रोलिक सिलेंडर्स किस किस तरीके के होते हैं। ओके, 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 तो cylinders are, cylinders are, uh, linear. अभी हम लोगों ने बात करी सिलेंडर्स और सिलेंडर पिस्टन, और हम लोगों ने बात करी, uh, समझो कि रोटर की। ओके, हाइड्रोलिक सिलेंडर क्या है? तो सिलेंडर आर linear actuators, अभी हम लोगों ने डिस्कस किया। इसमें सिलेंडर दो तरीके के होते हैं, एक सिंगल एक्टिंग और double acting. Okay, single acting cylinder has only one fluid chamber and one fluid chamber and exerts, exerts force in only one direction. Okay, एक ही डायरेक्शन में ये force डिलीवर करता है। Okay, the double acting cylinder दो, दो डायरेक्शन में force डिलीवर, यहाँ पे सिंगल एक्टिंग और डबल एक्टिंग का एग्जांपल दिया हुआ है हम लोगों को, बराबर। ओके, नेक्स्ट है हाइड्रोलिक मोटर्स। अभी हम लोगों ने बात करी कि सिलेंडर्स और मोटर्स, तो अभी सिलेंडर के बारे में डिस्कस किया, अभी हम लोग थोड़ा मोटर्स के बारे में डिस्कस करते हैं। Motor works exactly on the reverse principle of pump. Okay, pump के रिवर्स प्रिंसिपल पे मोटर काम करती है। Okay, in a motor fluid is force into the motor from pump. Okay, in a motor fluid is force into the motor from pump. Okay, pump outlets at high pressure. Pump का काम क्या है? फ्लूइड को force करके उसको हाई प्रेशर में कन्वर्ट करना। ओके, और मैकेनिकल एनर्जी प्रोवाइड करना, ठीक है। This fluid pressure creates of एक minute, this fluid pressure creates the motion of motor shaft. Okay, जो फ्लूइड है वो मोटर शाफ्ट में मोशन प्रोड्यूस करती है। Through any pump can be use as a motor. The motor commonly use hydraulic motors are. Okay, समझो कि हाइड्रोलिक मोटर कॉमनली कौन से कौन सी यूज होती है, हम लोगों ने आगे बात करी, वैन मोटर्स है, गियर मोटर्स और पिस्टन मोटर्स है, बराबर। जैसे पंप है वैसे ही मोटर्स है, ओके, अलग अलग टाइप, पर ये पंप के प्रिंसिपल से एकदम समझो कि उल्टा, एकदम अपोजिट काम करता है, ठीक है। जैसे पंप जो पंप का जो प्रिंसिपल है वैसे ही मोटर का वो रिवर्स प्रिंसिपल पे वर्क करती है, ओके। अभी समझो ये फिल्टर्स की बात करें, फिल्टर्स का काम मैंने बोला कि फिल्टर्स क्या करते हैं, एक सक्शन फिल्टर्स है, ओके, और प्रेशर साइड फिल्टर्स है, ओके। सक्शन फिल्टर्स क्या करता है, वो suction, the suction filter provides protection to the hydraulic pump from the particular large than ten microns. जो समझो फिल्टर का क्लीन करना काम है, जो टेन माइक्रॉन्स से ज़्यादा जो फिल्टर समझो पार्टिकल्स है उसको क्या करता है वो वहाँ पे रोक देता है, ठीक है, ओके। प्रेशर फिल्टर साइड तो located downstream from the hydraulic pump, those filters are design to clean the fluid. Filters का काम जो अल्टीमेटली क्या है, उसको फ्लूइड को क्लीन, क्लीन करना। It exist pumps to protect more sensitive system. समझो कि अगर ये, ये पूरी जो सिस्टम है वो उसमें पिस्टन सिलेंडर, बहुत सारे पंप्स और सब कुछ है, अगर उसमें कोई भी समझो कि डस्ट पार्टिकल और सब कुछ है आ गया बराबर, तो ये सिस्टम है वो उसको क्या करता है, डैमेज कर सकता है। इसलिए समझो कि यहाँ पे फिल्टर्स का यूज़ प्रॉपरली होता है, ठीक है। अभी समझो कुछ एप्लीकेशन की बात करेंगे, हाइड्रोलिक, Hydraulic System है उसमें कुछ इसकी जो कुछ एप्लीकेशन है जो तो मशीन टूल में यूज है। इंडस्ट्री में क्या होता है, plastic processing machinery, steel making machinery, सब जगह पे ये यूज़ होता है, ठीक है। पेपर इंडस्ट्रीज है, ओके। नेक्स्ट समझो कि मटेरियल हैंडलिंग इक्विपमेंट्स है, वहाँ पे यूज़ होता है। कंस्ट्रक्शन फील्ड है, ऑटोमोबाइल फील्ड है, मटेरियल टेस्टिंग लेबोरेटरीज में यूज़ होता है, एरोस्पेस में, रेलवेज में, मरीन फील्ड में, मेडिकल इक्विपमेंट और एग्रीकल्चर इक्विपमेंट, माइनिंग इक्विपमेंट्स में, सब जगह पे ये Hydraulic System है वो यूज़ होता है, ठीक है। तो समझो हम लोगों ने ऑलरेडी पहले थोड़ा सा डिस्कस किया हुआ था कि इसकी एप्लीकेशंस क्या है, ठीक है, और लिमिटेशंस ऑफ Hydraulic System. तो इसमें क्या अभी हम लोगों ने वो भी डिस्कस किया था वैसे, तो लीकेज उसमें होता है, ठीक है, ओके। ये पेट्रोलियम बेस्ड ऑयल है तो फिर क्या होता है कि हैजार्डस का चांसेस होता है। ये सब लोग सब चीज़ें हम लोगों ने थोड़ी सी डिस्कस वैसे पहले की हुई है, okay. Okay, Hydraulic System are slower operation, pneumatic के कंपेरिजन में ये सिस्टम थोड़ी सी स्लोअर है, ओके, ठीक है। तो ये सब चीज़ें हम लोगों ने डिस्कस की थी वैसे। Operation working with the hydraulic system should be extremely caution, बराबर, they should be given appropriate training. इसमें बहुत सारी ट्रेनिंग की ज़रूरत पड़ती है, उसमें कुछ भी चांसेस नहीं है कि भी हम लोग समझोगे उसमें जो Hydraulic System है उसमें क्या होता है कि कम्प्लीटली ट्रेन जो मैकेनिक है, ट्रेन वर्कर की ज़रूरत पड़ती है, बराबर। इट समझो कुछ भी प्रॉब्लम, लीकेजेस हुआ, कुछ भी हुआ बराबर, तो वो हैजार्डस है। ओके, ये सब चीज़ें हम लोगों ने उसकी डिस्कस करी थी। और thank you friends आज के लेक्चर के लेक्चर के लिए। अभी नेक्स्ट लेक्चर हम लोग नेक्स्ट जो टॉपिक हमारा है वो है, हम लोग डिस्कस करेंगे समझो कि principle of hydraulic system. Generally समझो बेसिक बात करते हैं हम लोग की जो Hydraulic System है वो पूरी की पूरी Pascal's law पे डिस्कस करते हैं। ओके, Pascal's law पे चलती है, ठीक है। ओके, नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग डिस्कस करेंगे वो क्या है Pascal's law उसकी और क्या है कंटिन्यूटी इक्वेशन, वो सब कुछ हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे। ओके।